Hey tech lovers, welcome back to my YouTube channel. So guys, finally Apple ने लॉन्च कर दिए हैं अपने नए AI बेस्ड फीचर्स और साथ ही में कई सारे अपडेट लेके आया है अपने सभी डिवाइसेस के अंदर। सो टेंथ जून को apple park में हुए इवेंट wwdc 2024 के अंदर Apple ने अपने सभी डिवाइसेस के लिए बेहतरीन अपडेट्स और फीचर को लॉन्च किया है। यहाँ पे Apple अपने सभी devices whether it's iPhone, iPad, MacBook या फिर Vision Pro, इन सभी डिवाइसेस में बहुत ही माइंड ब्लोइंग अपडेट्स लेके आया है। एंड आज की वीडियो में हम इन सभी अपडेट्स को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं एंड मैं आपको बताऊंगा कि आप Apple के कौन से डिवाइसेस में किन किन तरह के अपडेट्स के फ़ायदे उठा सकते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इन सभी अपडेट्स को one by one. So guys, सबसे पहले हम अपडेट देखने वाले हैं Apple के Vision Pro के अंदर, जो कि इनका सबसे हाल ही में लॉन्च हुआ प्रोडक्ट है। तो Vision Pro के अंदर इन्होंने vision OS 2 को लॉन्च कर दिया है, जहां पे आपको काफ़ी बेहतरीन फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। जस्ट लाइक आपकी जो भी नॉर्मल फ़ोटोज़ हैं, यहाँ पे आप उनको स्पेशल फ़ोटोज़ में कन्वर्ट कर पाएंगे। जस्ट एग्जांपल, आप कोई भी फ़ोटो या फिर वीडियो को जेस्चर्स की हेल्प से थ्री डी में कन्वर्ट करके देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिलने वाला है। आप इन फ़ोटोज़ और वीडियोज़ को थ्री डी में एंजॉय कर सकते हैं अपने Vision Pro डिवाइस के ऊपर। और साथ ही में आप अपने इस एक्सपीरियंस को अपने किसी भी फ्रेंड के साथ शेयर कर सकते हैं जिसके पास भी ये डिवाइस अवेलेबल है। देन सेकेंड अमेजिंग अपडेट जो कि आपको Vision Pro के अंदर देखने को मिलेगा, तो अगर आप अपने मैकबुक में वीडियो एडिटिंग करते हैं Vision Pro की हेल्प से, तो यहाँ पे आपको एक अल्ट्रा वाइड डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जिससे आपका जो वीडियो एडिटिंग एक्सपीरियंस है वो काफ़ी ज़्यादा इन्हांस हो जाएगा। और अब यहाँ पे Vision Pro की अवेलेबिलिटी को भी बढ़ा दिया गया है, अब वो यूएस के अलावा और भी एट कंट्रीज़ में अवेलेबल है। सो, अब बढ़ते हैं आगे और हमारा नेक्स्ट अपडेट आता है Apple Watch के अंदर। सो, Apple ने अपने वॉचेस में ओ एस इलेवन को लॉन्च कर दिया है, जो कि आपको एक काफ़ी एफिशिएंट परफॉर्मेंस देने वाला है। सो, यहाँ पे आपको एक नया ट्रेनिंग मोड देखने को मिलेगा, जिसमें आपको कुछ नए फीचर्स मिलेंगे। जस्ट लाइक यहाँ पे ट्रेनिंग मोड के अंदर आप और भी ज़्यादा इंसाइट्स को मॉनिटर कर सकते हैं एंड वो भी ज़्यादा एफिशिएंसी के साथ। और साथ ही यहाँ पे एक फीचर ऐड किया गया है जहाँ पे आपकी वॉच आपके एफर्ट के रेटिंग को भी शो कर रही होगी, जस्ट लाइक आप अपने वर्कआउट में कितना एफर्ट डाल रहे हो, लाइक इट्स लो, मीडियम और हाई। और साथ ही में यहाँ पे आप अपने डेली वर्कआउट गोल्स को भी कस्टमाइज़ कर पाएंगे। देन नेक्स्ट अपडेट आता है Apple के Airpods के अंदर। सो Apple Airpods के अंदर हमको हेडशेक का फीचर देखने को मिलने वाला है, जो कि हमारी कॉलिंग एक्सपीरियंस को और भी ज़्यादा कन्वीनियंट और एफिशिएंट बना देगा। सो सपोज़ आपने Airpods प्लग इन किए हुए हैं एंड वहाँ पे किसी की भी कॉल आती है, तो आप सिंपली अपने हेड को शेक करके उस कॉल को आंसर या फिर रिजेक्ट कर सकते हैं। सो, अगर आप अपने हेड को राइट लेफ्ट शेक करेंगे तो वहाँ पे कॉल ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाएगी। वहीं पे अगर आप अपने हेड को अप एंड डाउन शेक करते हैं तो आपकी कॉल ऑटोमेटिकली आंसर हो जाएगी। तो ये काफ़ी कमाल का फीचर है जो कि हमें Airpods के अंदर देखने को मिलने वाला है।
देन फाइनली यहाँ पे Apple ने अपना नया iOS वर्जन रिलीज कर दिया है which is iOS 18। So upcoming iphones and iPads के अंदर आपको iOS 18 ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलने वाला है एंड ये अपने साथ ढेरों कमाल के फीचर्स लेके आता है। सो, यहाँ पे हम iOS 18 के कुछ नए और यूनिक फीचर्स को देखने वाले हैं। सो, यहाँ iOS 18 के अंदर आप अपने मल्टीपल ऐप्स को एक साथ रीअरेंज कर सकते हैं अपने वॉलपेपर की विजिबिलिटी को बेटर बनाने के लिए। और साथ ही यहाँ पे आपको एक ऐप कस्टमाइजेशन शीट भी देखने को मिल जाता है जहाँ पे आप अपने ऐप्स के कलर्स को चेंज कर पाएंगे और इस तरह से आप एक नई थीम डिज़ाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे हमें कंट्रोल सेंटर के अंदर भी अपडेट देखने को मिल जाते हैं। सो अब यहाँ पे आप कंट्रोल सेंटर के अंदर के जो भी फीचर्स या फिर ऐप्स हैं उनको कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। जस्ट लाइक आप फ्लैश लाइट या फिर एयरप्लेन मोड इसको इधर उधर कर सकते हैं एज़ पर योर रिक्वायरमेंट। और साथ ही में यहाँ पे नए iOS वर्जन के अंदर आप लॉक स्क्रीन पे प्रेजेंट आइकन्स को भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। जस्ट लाइक आपको नॉर्मली लॉक स्क्रीन के ऊपर एक फ्लैश आइकन और एक कैमरा आइकन देखने को मिल जाता है, बट यहाँ पे आप उन आइकन्स को कस्टमाइज़ करके अपनी कोई भी ऐप को वहाँ सेट कर सकते हैं। और अगर आप आईफोन 15 प्रो या 15 प्रो मैक्स यूज़ कर रहे हैं तो आप ये एक्शन बटन की हेल्प से भी कर पाएंगे। देन नेक्स्ट आता है हमारा iOS 18 के अंदर हुआ सबसे बड़ा अपडेट जो कि सबसे ज़्यादा डिमांडेड था एंड जिसकी सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट थी यूज़र्स को, which is related to privacy. So अब आपको यहाँ पे iOS 18 के अंदर फाइनली ऐप लॉक का फीचर देखने को मिल जाता है। सो आप अपनी फेस आईडी की हेल्प से अपने किसी भी ऐप को लॉक कर सकते हैं और साथ ही में यहाँ पे आपको ऐप हाइड करने का भी फीचर मिल जाता है। सो यहाँ पे आप एक सिक्योर फोल्डर क्रिएट करके वहाँ पे अपने किसी भी एप्लीकेशन को स्टोर कर सकते हैं। देन नेक्स्ट यहाँ पे हमें अपडेट देखने को मिलता है हमें हमारे मैसेज के ऐप में। तो यहाँ पे आप अपनी मैसेज ऐप के अंदर आप अपने मैसेजेस को शेड्यूल कर पाएंगे किसी भी एक पर्टिकुलर डेट और टाइम पे। जस्ट सपोज आपको किसी को भी कोई रिमाइंडर भेजना है या कोई नोटिस भेजनी है तो यहाँ पे आप सिंपली एक उस मैसेज को शेड्यूल कर सकते हैं किसी एक पर्टिकुलर डेट या फिर टाइम पे। और साथ ही में यहाँ पे आपको मैसेज ऐप के अंदर और फीचर मिल जाते हैं जस्ट लाइक टेक्स्ट फॉर्मेटिंग, जहाँ पे आप अपने टेक्स्ट को फॉर्मेट करके और बेटर बना सकते हैं। और साथ ही में यहाँ पे आपको टेक्स्ट इफेक्ट का भी फीचर देखने को मिलेगा जिससे आप अपने टेक्स्ट पे अलग-अलग इफेक्ट्स को अप्लाई कर पाएंगे। देन नेक्स्ट अपडेट आता है हमारा Apple की फ़ोटोज़ ऐप के अंदर। सो यहाँ पे आप अपने स्क्रीनशॉट को बहुत ही ईजिली फ़िल्टर कर सकते हैं और साथ ही में यहाँ पे आपको अपनी एक फ़ोटो कलेक्शन बनाने का ऑप्शन मिल जाता है। जस्ट फॉर एग्जांपल अगर आप कोई ट्रिप पे जाते हैं और वहाँ पे आपने जितनी भी फ़ोटो खींची हैं उनको आप एक कलेक्शन बना के रख सकते हैं एंड फ्यूचर में आप कभी भी सिंपली उस कलेक्शन को ओपन करके अपनी उन मेमोरीज़ को रीलिव कर पाएंगे। ओके, सो अब बढ़ते हैं आगे हमारे iPads के अंदर हुए अपडेट्स पे। सो Apple ने iPads के लिए भी OS 18 को लॉन्च कर दिया है एंड ये आपको अपकमिंग iPads में देखने को मिल जाएंगे।
सो, इस बार Apple ने iPads के फीचर्स को अपडेट करने में बहुत सारा काम किया है एंड यहाँ पर हमको iPads के अंदर बहुत माइंड ब्लोइंग फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। सो, अब iPads के अंदर आपको एक फ्लोटिंग टैब बार देखने को मिलने वाला है जो कि हर ऐप के अंदर काम करेगा एंड इसमें ढेर सारे फीचर्स होंगे। सो, इस फ्लोटिंग टैब बार का यूज़ करके आप किसी भी ऐप के अंदर मल्टीपल फीचर्स को यूज़ कर पाएंगे। और साथ ही में यहाँ पे Apple ने अपने iPads के अंदर एनिमेशन को और भी ज़्यादा रीडिफाइन कर दिया है, यानी कि अब आपको यहाँ पे एनिमेशन और भी ज़्यादा इन्हांस क्वालिटी में देखने को मिलने वाले हैं। देन यहाँ पे हमें एक मेजर अपडेट देखने को मिलता है Apple के शेयर प्ले में, जहाँ पे हमें एक नया फीचर दिया गया है which is screen sharing. So इस फीचर की हेल्प से आप अपने किसी भी फैमिली मेम्बर या फिर फ्रेंड के आईपैड या फिर आईफोन को एक्सेस कर सकते हैं उनकी परमिशन के साथ। एंड इस फीचर की मदद से आप अपने किसी भी फैमिली मेम्बर की हेल्प कर सकते हैं उनके ipads में या iphones में किसी भी तरह के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। आप वहाँ पर उनकी स्क्रीन पर उनको मार्किंग करके कुछ भी ईजिली समझा सकते हैं। एंड then हमें आईपैड के कैलकुलेटर ऐप के अंदर एक माइंड ब्लोइंग अपडेट देखने को मिलता है which is math notes. So ये काफ़ी कमाल का फीचर है जो कि Apple ने अपने नई कैलकुलेटर ऐप के अंदर इंटीग्रेट किया है। सो इस फीचर की हेल्प से आप किसी भी तरह के मैथमेटिकल प्रॉब्लम को बहुत ही ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। आपको सिंपली अपनी Apple पेंसिल की हेल्प से वहाँ पे एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन लिखना है एंड वहाँ पे इक्वल टू का साइन लगाते ही ये ऐप आपको तुरंत उसका रिजल्ट जनरेट करके दे देगी बिल्कुल एक्यूरेटली। सो यहाँ पे आप किसी भी तरह के मैथमेटिकल प्रॉब्लम को ईजिली सॉल्व कर सकते हैं, वेदर इट्स अर्थमेटिक, लॉगरिथमिक और ट्रिग्नोमेट्रिक। ये टूल आपको इन लैंग्वेजेस के आंसर बहुत ही ईजिली और इमीडिएटली दे देगा। और अगर आप किसी भी इक्वेशन का ग्राफ बनाना चाहते हैं तो आपको सिंपली उस इक्वेशन के इक्वल टू पे टैप करना है एंड यहाँ पे वो आपको उस इक्वेशन के रिस्पेक्टिव ग्राफ जनरेट करके दे देगा। और इसी तरह से आप मल्टीपल फिजिक्स प्रॉब्लम्स के अंदर भी इसको यूज़ कर सकते हैं, जस्ट लाइक किसी भी ऑब्जेक्ट के एंगल चेंज करने पे इमीडिएटली रिजल्ट भी चेंज करके दे देता है। देन नेक्स्ट हमें iPad 18 के अंदर अपडेट देखने को मिल जाता है which is smart script. So ये फीचर हमें नोट्स बनाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाला है। सो जब भी आप अपनी Apple पेंसिल से बहुत ही जल्दबाजी में नोट्स लिखते हैं बिल्कुल ही रफ हैंड राइटिंग में, सो यहाँ पे जो स्मार्ट स्क्रिप्ट है वो आपकी हैंड राइटिंग को रिफाइन कर देगा। दैट इज़ द वर्ड्स जो कि आपने प्रॉपरली नहीं लिखे हैं या जो आपकी हैंड राइटिंग ख़राब हो गई है वो इसको फिक्स कर देगा यहाँ ऑटोमेटिक है। जस्ट लाइक जल्दी जल्दी में आपने कुछ वर्ड्स गलत लिख दिए या फिर ख़राब हैंड राइटिंग लिखी तो यहाँ पे ये उसको ऑटोमेटिकली फिक्स कर देगा। और वहीं अगर आप अपने नोट्स के अंदर कहीं से कोई टेक्स्ट ला के कॉपी पेस्ट करते हैं तो यहाँ पे उस टेक्स्ट को भी ये आपकी हैंड राइटिंग के साथ अलाइन कर देता है ताकि ये बिल्कुल भी अलग नहीं लगता। देन नेक्स्ट यहाँ पे Apple ने अपना नया मैक ओएस भी लॉन्च कर दिया है which is Sequoia. So Apple के नए मैक के अंदर हमको एक कॉन्टीन्यूटी का अपडेट देखने को मिल जाता है जिसमें एक बहुत ही अमेजिंग सा फीचर है which is iPhone mirroring.
सो आईफोन मिररिंग की हेल्प से हम अपने आईफोन को अपने मैकबुक के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं, फिर चाहे हमारा आईफोन हमारे पॉकेट में हो, बैग में हो या फिर चार्जिंग पे हो। सो, यहाँ पे हम अपने मैकबुक का यूज़ करके अपने आईफोन को कम्प्लीटली एक्सेस कर सकते हैं, जस्ट लाइक उसमें कोई भी फाइल को एक्सेस कर सकते हैं या किसी भी एप्लीकेशन को एक्सेस कर सकते हैं, इवन नोटिफिकेशंस और कॉलिंग को भी एक्सेस कर सकते हैं। सो, एक काफ़ी कमाल का फीचर है जो कि हमको मैक के अंदर मिलने वाला है। इस फीचर की हेल्प से हम अपने आईफोन के अंदर किसी भी फाइल्स को ड्रैग या ड्रॉप कर सकते हैं, whether from iPhone to MacBook या फिर मैकबुक टू आईफोन। वैसे पहले ये काम हम एयर ड्रॉप की हेल्प से किया करते थे, बट अब इस नए फीचर की हेल्प से भी हम आईफोन से मैक में फाइल्स ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और अगर आप अपने मैकबुक के ऊपर मीटिंग्स वगैरह अटेंड करते हैं तो यहाँ पे अब आपको और भी बेहतरीन क्वालिटी देखने को मिलेगी अपने मीटिंग्स में। और साथ ही में आपको यहाँ पे एक स्क्रीन शेयर का फीचर भी मिलने वाला है, जिससे आप अपनी एक पर्टिकुलर विंडो की स्क्रीन शेयरिंग कर सकते हैं। और साथ ही में यहाँ पे आप लाइव मीटिंग के अंदर अपने बैकग्राउंड्स को भी चेंज कर पाएंगे। Then moving forward to the biggest update which is the artificial intelligence. तो हाँ, यहाँ पे Apple ने अपने artificial intelligence को लॉन्च कर दिया है, जिसको इसने नाम दिया है Apple Intelligence. सो यहाँ पे Apple अपने सभी डिवाइसेस के अंदर AI फीचर्स को इम्प्लीमेंट करने वाला है, जो कि माइंड ब्लोइंग है। सो, आप कभी भी अपने मैकबुक के ऊपर कोई भी ईमेल लिख रहे हैं तो यहाँ पे आप अपनी ईमेल को रीराइट कर सकते हैं AI की हेल्प से, एंड यहाँ पे आप अपने ईमेल के टोन को भी चेंज कर सकते हैं। जस्ट लाइक आप अपने ईमेल को प्रोफेशनल बना सकते हैं, फ्रेंडली या फिर कॉन्साइज बना सकते हैं by using the artificial intelligence. और साथ ही यहाँ पर अपने ईमेल्स को समराइज़ भी कर पाएंगे और उनकी प्रूफ रीडिंग करवा के उन सेंटेंसेस को ग्रामेटिकली करेक्ट भी कर सकते हैं। और साथ ही में यहाँ पे AI आपकी हेल्प करेगा आपको ईमेल से मेजर की पॉइंट्स निकाल के देने में, और यहाँ पे आप AI की हेल्प से स्मार्ट रिप्लाईज भी जनरेट कर सकती हैं। Then next major AI update हमें देखने को मिलता है which is Genmoji. So Genmoji के अंदर आप अपने किसी भी इमोजी को अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। Just for example, by giving a simple command, you can add cucumber on the smiley's eyes, which actually looks very funny. And also you can turn your friend into an astronaut emoji. So इस फीचर का यूज़ करके आप किसी भी तरह के इमोजी को अपने अकॉर्डिंग एडिट कर सकते हैं। Then next AI feature हमें देखने को मिलता है which is image playground. So इस फीचर के अंदर आप विद इन अ सेकेंड किसी भी तरह के इमेज को जनरेट कर सकते हैं, just like an image of a cat as a chef. और इसी तरह से आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके की इमेज को जनरेट कर सकते हैं by just typing the keywords and choosing the style like animation और illustration, and after generating it you can send it to your friend. So जो Apple Intelligence है वो आपकी फ़ोटो लाइब्रेरी को भी बहुत अच्छे से समझता है। अगर आपके किसी भी फ्रेंड का बर्थडे है तो आप Apple Intelligence की हेल्प से उसके लिए एक पर्सनलाइज इमेज क्रिएट करके उसको सेंड कर सकते हो।
देन हमें एक कमाल का AI फीचर देखने को मिल जाता है हमारे ipads के अंदर। सपोज़ अगर आप अपने आईपैड के ऊपर एक स्केच क्रिएट कर रहे हैं तो सिंपली आप Apple पेंसिल की हेल्प से उसे सर्कल करके उसको एक रियल इमेज के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। सो यहाँ पे जो आपका स्केच है वो AI की हेल्प से एक रियल इमेज के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, which is just like mind blowing. Then यहाँ पे Apple ने अपने AI असिस्टेंट Siri के अंदर भी ढेर सारे अपडेट्स कर दिए हैं। सो अब आप जब भी Siri को कॉल करेंगे तो आपको एक एलिगेंट ग्लोइंग लाइट देखने को मिलेगी अपने फ़ोन के एजेस पे instead of that old light circle. और अब Siri के अंदर नेचुरल लैंग्वेज का भी सपोर्ट आ गया है, तो यहाँ पे आपको Siri से बात करने में और भी ज़्यादा आसानी होने वाली है, बिकॉज अब वो आपकी टूटी फूटी लैंग्वेज को भी बहुत ही ईजिली समझ सकती है। द नेक्स्ट AI अपडेट हमें देखने को मिलता है which is personal context. So Siri के पास हमारी सारी इन्फॉर्मेशन होती है like photos, calendars, contacts, messages and all. So यहाँ पे अगर आप Siri से क्वेश्चन पूछते हैं कि when my mom is landing, so यहाँ पे Siri उसका रिस्पॉन्स करेगी और आपकी मॉम की फ़्लाइट की एग्जैक्ट लैंडिंग टाइमिंग आपको बता देगी, बिकॉज Siri नोज कि who is your mom and currently she is in which flight. Then next हमें मेजर AI अपडेट देखने को मिलता है which is priority notification. So जब आपके आईफोन के अंदर ढेर सारी नोटिफिकेशंस भर जाती हैं तो उसमें से हाई प्रायोरिटी वाली नोटिफिकेशन अपने आप ही ऊपर आ जाएंगी। देन अगला AI अपडेट हमें देखने को मिलता है which is memory movie. So इस फीचर का यूज़ करके आप एक मूवी जनरेट कर सकते हैं। सो ये फीचर आपके फ़ोटो लाइब्रेरी को अच्छे से समझता है। तो अगर आप उसको कोई कमांड देते हैं just like, uh, to create a movie about Lee learning fishing, so ये AI फीचर आपकी फ़ोटो लाइब्रेरी के अंदर ली की जितने भी फिशिंग रिलेटेड फ़ोटोज़ हैं उनको कलेक्ट करके उनको फिर सीक्वेंस में अरेंज करके आपको एक मूवी बना के देता है, जिसमें आप देख सकते हो कि how the fishing journey started and how is going on. So guys, ये थे कुछ अमेजिंग से अपडेट्स जो कि Apple ने अपने WWDC 24 event के अंदर दिए हैं एंड ये सारे ही अपडेट्स आपको बहुत जल्द आपके डिवाइसेस में देखने को मिल जाएंगे। सो, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आप इनमें से कौन-कौन से अपडेट्स के लिए सबसे ज़्यादा एक्साइटेड हैं। सो, अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेशनल लगी तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं और ऐसे ही किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में।